सावनेर तहसील के खापा थाना अंतर्गत बहने वाली कन्हान नदी में शव मिलने की घटना से हड़कंप मचा हुआ है। प्राप्त जानकारी के अनुसार शनिवार 8 जुलाई की दोपहर लगभग एक बजे के दरमियान किसी अज्ञात व्यक्ति द्वारा खापा पुलिस में जानकारी दी गई कि कन्हान नदी के पात्र में किसी व्यक्ति का मृतदेह होने की जानकारी है। जानकारी मिलते ही खापा पुलिस घटना स्थल पर पहुंचकर शव को नदी से बाहर निकालकर मृत व्यक्ति की शिनाख्त में लग गई। जांच के दौरान मृतक व्यक्ति की पहचान राजेश पंडरी मड़के, उम्र 45 वर्ष, रहवासी देवी बडेरा, तालुका सौसर, जिला छिंदवाड़ा के रूप में होकर वह अपने परिचित दिगंबर नत्थु सोनारे के घर दो दिन पहले ही खापा आया हुआ था, इसकी जानकारी मिली। उनसे मिली जानकारी के अनुसार मृतक को शारीरिक व्याधियां होने तथा मनोरुग्ण जैसी हरकतें करने की जानकारी मिली। खापा पुलिस थाने के एपीआई शरद भस्मे तथा पुलिस अधिकारी कर्मचारियों ने ज्योति फाउंडेशन के हितेश बंसोड़ की मदद से मृतक का शव निकालकर उसे शव विच्छेदन हेतु प्राथमिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण केंद्र सामने रवाना कर घटना की जानकारी मृतक के परिजनों को दी। आगे की जांच खापा थानेदार मनोज खड़से तथा एपीआई शरद भस्मे के मार्गदर्शन में एएसआई नारायण बोरकर कर रहे हैं। INBCN news के लिए संवाददाता किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।